पनवेल महानगर पालिका की डबल ट्रेक्स प्रणाली और बकाया संपत्तिकरों पर ब्याज लगाने के फैसले के खिलाब आज नगर सेविका लीना गरड ने आरपार की लडाई शुरू कर दी खारगर कालोनी पोरम के जरिये आज कामोठे और खारगर में सांकेती का अंदोलन की सुरुवात करते हुए लीना गरड ने कहा कि यहारपार की लडाई है और जब तक न्याय नहीं मिल जाता अंदोलन जारी रहेगा देखी रिपोर्ट पनवेल महानगर पालिका की डबल टेक्स वसूली पर मचे विवात के बीच अब बकाया संपत्ती करों पर दो फेस्दी व्याज वसूलने के फैसले ने नया बवाल पैदा कर दिया है इसके खिलाप आवाज उठाते हुए खारगर कालोनी फोरम की अध्यक्षा नगर्श जेविका लीनागरण ने अब आरपार की लड़ाई छिड दिये आज लीनागरण ने काम उठे और खारगर में एक दिवसी सांकेतिक धरना प्रदर्शन किया जिसमें हजारों नागरिकों ने हिस्सा लिया मंच से हुंकार भरते हुए लीनागरण ने एक तिस मार्श के बाद होने वाली ब्याज वसूली को रद करने की मांग की उन्होंने का किसके निरने का अधिकार मन पायुक्त के पास है फिर भी सत्तारूर बीजेपी के दबाव में वे जनहित का फैसला करने में देरी कर रहे हैं लीनागरण ने चेतावनीदी की यदि नयाय नहीं मिला तो और भी तिब्रान दोलन होगा अधिकार मानने चाहती हैं अगर पान्सों रुपए में शुड़कों हमें सेवा इजे सकती हैं तो उसी के लिए मानने भी मानने नहीं हैं हम कभी इस प्रकार का अन्य से नहीं करेंगी हम जर्पर जनारगन है हम लोक्षाई हमार लोक्षाई की अमर यह दिने शलता है हमें अपने दाकत दिखाने पड़ेगी इस प्रकार से आज यह सत्ताधारी हम पर अन्याए कर रहे हैं गलिक तरिकर से हम पर टैक्स लगा रहे हैं पुरे महानगर पालिका में धाईलाग प्रॉपर्टी होनों इसे हैं कितने धाईलाग लोगों की लडाई है हम सब को संक्रटित होकर एक जुट होकर इस टैक्स की विरोध्य अंदुलन में खड़े रहना है जबतार हमार रिजर्ट्स नहीं आते हैं लोगों को किसी भी प्रकार का टैक्स नहीं भरना है अगर जन्दा एक जुट हो गई तो इस सत्ताधारियों को जुख नहीं पड़ेगा इस प्रकार पंजाम में किसान अंदरों हुआ था कानूं चाहे कोई भी हो उनको जुख नहीं पड़ा आपके सामने सत्ताधारों को जुखना ही पड़ेगा ब्यरो रिपोर्ट टीबी वन इंडिया लेटेश अपडेट्स और ताजातरीम खबरों के लिए टीबी वन इंडिया लाइब को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दवारा मत देए